हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग एकदम बढ़िया होंगे। आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे hyundai Creta का S Plus Knight edition और ये आपका डीजल मैनुअल वाला वेरिएंट है। प्राइस पड़ती है 15.47 लाख एक्स शोरूम और ऑन रोड gwalior जाती है 18.16 लाख। तो आज की इस वीडियो में हम इसी का कंप्लीट वॉक अराउंड करेंगे और यही जानने की कोशिश करेंगे कि सवा अट्ठारह लाख रुपए खर्च करने के बाद हमको क्या-क्या Features ऑफर किए जाते हैं। मीनवाइल अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक भी करिएगा। शुरुआत करते हैं की फॉब से। तो देख लीजिए कुछ इस तरह की की फॉब ऑफर करी जाती है जिसमें लॉक, अनलॉक और बूट रिलीज का आपको बटन देखने को मिलता है और दोनों ही की आपको स्मार्ट कीज देखने को मिलती हैं। दोस्तों फ्रंट प्रोफाइल कुछ इस तरह से आपको ऑफर करी जाती है, कंप्लीट ब्लैक में और रेड एसेंट बहुत ही गजब लग रहा है। 1790 mm की कुल चौड़ाई है, बीच में hyundai का लोगो है। ये जो रेड स्ट्रिप है ना, इसकी लुक्स को चार चांद लगा रहे हैं। ग्लॉसी ब्लैक में ही आपको ग्रिल देखने को मिलती है। पूरा पोर्शन एक्चुअली आपको ग्लॉसी ब्लैक में मिलता है। नीचे आप देखो आपको जो फ्रंट की स्किड प्लेट है वो भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में ही देखने को मिलती है। ये रही आपकी अंडर बॉडी और ग्राउंड क्लियरेंस 190 mm का ये कार आपको ऑफर करती है। दोस्तों देखिए फ्रंट में रैप चढ़ा हुआ है ना, वरना बहुत बढ़िया लगता है, पूरा काला बड़ा अच्छा लगता है। एलईडी में आपको कुछ इस तरह के डीआरएल्स देखने को मिल जाते हैं। एलईडी में ही आपको सारे हेडलैम्प्स ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। वहीं नीचे देखेंगे तो आपको फॉग लैंप्स हेलोजन में ऑफर किए जाते हैं। इंडिकेटर्स तो ऑब्वियसली आपको हेलोजन में ही देखने को मिलते हैं गाइस। बाकी फ्रंट में आपको कोई भी पार्किंग सेंसर ऑफर नहीं किया जाता है। बॉडी लाइन पे ये क्रीचेस देख रहे हैं, ये शार्प क्रीचेस काफ़ी बढ़िया लग रही हैं और इस कार को काफ़ी मस्कुलर लुक प्रोवाइड करती हैं। ये रहे आपके वाइपर्स, यहाँ पे आपको ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर नहीं मिलते हैं। ऊपर आपको पैनारोमिक सनरूफ मिलती है, वो अभी आपको मैं अंदर से दिखाऊंगा, लेकिन रैप चढ़ा हुआ है, पता नहीं कैसे खोल पाएंगे। और ये रही आपकी complete front profile. Front profile के बारे में आपकी क्या राय है कमेंट्स में जरूर बताइएगा दोस्तों। चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके इंजन की। नॉर्मल आपको देखो इंजन में कोई भी चेंजेस वगैरह देखने को नहीं मिलेगा। चेंजेस आपका बस B S six phase two compliance वाला है। इंजन इसमें आपको मिलेगा 1.5 litre C R D I turbo diesel engine जो 113 बी एच पी की पावर 250 न्यूटन मीटर का टॉर्क प्रोवाइड करेगा। 4 सिलेंडर इंजन है। बाकी रेडिएटर ग्रिल वगैरह आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से ढक दी गई है। इंसुलेशन और डैम्पिंग वगैरह आपको यहाँ पे प्रोवाइड करी जाती है, जिसकी वजह से ना अंदर आपको केबिन में नॉइज फील नहीं होती है दोस्तों। 4300 mm की कुल लंबाई के साथ 2610 mm का व्हील बेस यहाँ पे आपको ऑफर किया जाता है। साथ ही साथ एकदम जीरो क्रोम, डिलीट कर दिया है सारा क्रोम। व्हील आर्चेज आपको मैट ब्लैक फिनिश में राउंड व्हील आर्चेज ऑफर किए जाते हैं। कुछ इस तरह से आपको डायमंड कट अलॉयज देखने को मिलते हैं। साइज है 205 65 आर सोलह, सत्रह इंच के दिए जा सकते थे। कैलिपर्स आपको रेड देखने को मिलते हैं। ये रहा आपका फ्रंट का सस्पेंशन और सेफ्टी के लिए भैया आपको ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स यहाँ पे ऑफर किए जाते हैं। देखिए, देख लीजिए यहाँ पे आपको पीछे भी डिस्क ब्रेक्स देखने को मिल जाते हैं दोस्तों।
बॉडी कलर में आपको डोर हैंडल्स देखने को मिलेंगे, को पैसेंजर साइड में रिक्वेस्ट सेंसर नहीं है। विंडो लाइन पे भी कोई क्रोम का यूज देखने को नहीं मिलेगा। और ये देखिए आपको पिलर्स वगैरह ना ए बी सी सारे पिलर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में है। ये रही आपकी रूफ रेल्स, साथ ही साथ यहाँ पे आपको शार्क फिन एंटीना और पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिल जाएगी दोस्तों। ओ आर वी एम्स आपके बॉडी कलर में देखने को मिलते हैं विद टर्न इंडिकेटर। नीचे आपको कोई भी पडल लैंप या 360 डिग्री कैमरा देखने को नहीं मिलता है गाइस। यही आप देख सकते हैं इधर आपके लेफ्ट साइड में बॉडी के फ्यूल लिड की प्लेसमेंट है। डीजल वाला वेरिएंट है और टैंक कैपेसिटी आपको 50 लीटर की यहाँ पे देखने को मिलती है। साथ ही साथ देखिए यूरिया वगैरह भी ना आप सब एक ही लिड के अंदर देख पाएंगे, यहीं से आप फिलअप कर सकते हैं। यहाँ देख लीजिए आपको कुछ इस तरह से बॉडी कलर में ही स्पॉयलर्स देखने को मिलते हैं। स्लोपी डिज़ाइन, थोड़ा सा स्लोपी डिज़ाइन आपको यहाँ देखने को मिलेगा। बात कर लीजिए रियर प्रोफाइल की, तो देखिए कुछ इस तरह से कंप्लीट ब्लैक में रियर प्रोफाइल ऑफर करी जाती है। हाइट आपकी 1635 mm की देखने को मिलती है दोस्तों। वहीं बीच में आपको क्रेटा की बैजिंग देखने को मिल जाएगी। hyundai का आपको लोगो ऑफर किया जाता है। इस हाई माउंट की प्लेसमेंट आपको थोड़ी सी ऑकवर्ड लगेगी, ऊपर की बजाय यहाँ सेंटर में दी गई है। रियर वाइपर और डिफॉगर देखने को मिल जाता है। वहीं ऊपर आपको शार्क फिन एंटीना देखने को मिलता है दोस्तों। वहीं नीचे देखेंगे तो आपको यहाँ पे कैमरे की प्लेसमेंट देखने को मिलती है। साथ ही साथ दो हेलोजन में लैंप नंबर प्लेट के लिए, चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर्स आपको ऑफर किए जाते हैं। रियर स्किड प्लेट आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में देखने को मिलती है। बात कर ली जाए इस कार के अगर टेल लाइट सेटअप की, तो देखिए इस कार के ब्लैक कलर के साथ कुछ इस तरह की एलईडी में टेल लाइट्स बहुत कॉम्प्लीमेंट करती हैं। हेलोजन आपको इंडिकेटर्स में देखने को मिलते हैं। वहीं नीचे जाएंगे तो ये रही आपकी ब्रेक लाइट और साथ ही साथ रिफ्लेक्टर्स आपको ऑफर किए जाते हैं दोस्तों। यहाँ पे आपको नाइट एडिशन की बैजिंग देखने को मिलेगी। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के बूट स्पेस की। तो इस कार में आपको 433 लीटर का बूट स्पेस ऑफर किया जाता है। आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का आपको बूट स्पेस और टेल गेट देखने को मिलता है। सबसे अच्छी बात यहाँ पे आपको फ्लैट बूट ऑफर किया जाता है, सामान निकालने और रखने में टेंशन नहीं होने वाली है। ये देख रहे हैं कुछ इस तरह से आपको बहुत हार्ड सा पटरा रखा गया है। स्पेयर टायर आपको अपोलो का देखने को मिलता है और टायर साइज की बात करें तो एग्जैक्ट सेम है, 16 इंच के ही स्टील व्हील्स देखने को मिलते हैं आपको। बाकी बीच में आप देख सकते हैं यहाँ पे टूल किट रखा हुआ है। हेलोजन में एक केबिन लैंप, रियर सीट्स आपकी 60-40 स्प्लिट में है। ये रहा आपका इमरजेंसी ट्रायंगल। इधर आपको एक ग्रॉसरी हुक देखने को मिलता है। ये रही आपकी पार्सल ट्रे और बाहर से देखेंगे तो कुछ इस तरह से आपको Dashboard देखने को मिलेगा दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं इस कार के इंटीरियर Features की। तो देखो केवल ड्राइवर साइड में आपको रिक्वेस्ट सेंसर ऑफर किया जाता है। डोर पैनल देख लीजिए, आपको एकदम ब्लैक डोर पैनल ऑफर किया जाता है दोस्तों। ये देखिए सब कुछ हार्ड है, यहाँ पे सॉफ्ट पोर्शन आपको शायद ही देखने को मिलेगा, सब कुछ हार्ड है। ग्रैब हैंडल, पावर विंडो के कंट्रोल्स, वन टच आपको देखने को नहीं मिलता है। लॉक अनलॉक का बटन, ओ आर वी एम्स के कंट्रोल, रिट्रैक्टेबल नहीं है, ये सिल्वर सैटिन फिनिश में हैंडल। नीचे आपको अम्ब्रेला होल्डर, बॉटल होल्डर देखने को मिल जाएगा। ये रही आपके स्पीकर्स की प्लेसमेंट, टोटल 4 स्पीकर्स और 2 ट्वीटर ऑफर किए जाते हैं।
ड्राइवर सीट की बात करें तो आपको यहाँ पे देखो मैनुअल एडजस्टमेंट के साथ ड्राइवर सीट ऑफर करी जाती है। फैब्रिक अपहोल्स्ट्री में आपको सीट्स देखने को मिलेगी, लेकिन रेड स्टिचेस यहाँ पे और रेड पाइपिंग काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं। सीट्स भी कंफर्टेबल है, सॉफ्ट है। ये रहा आपका fuel lid opener, accelerator, brake और क्लच, साथ में dead pedal, engine bay opener, fuse box. ये रहा आपका हेडलाइट लेवलर ट्रैक्शन ऑफ करने के लिए, engine idle start stop switch. ये रहा आपका इग्निशन का बटन, एसी के वेंट्स और उसी के किनारे किनारे रेड एसेंट। बाकी एक बार Dashboard पे आप यहाँ से नज़र मारो तो काफ़ी खूबसूरत लगता है। रेड कलर का काफ़ी अच्छे से इस्तेमाल किया गया है। चलिए एक बार ना अंदर बैठ जाते हैं। अंदर बैठते ही आपको सबसे पहले दिखेगा इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर। एनालॉग है लेकिन काफ़ी स्पोर्टी फील देता है। लेफ्ट साइड में देखिए आपको सारा यहाँ पे टेम्परेचर वगैरह देखने को मिल जाएगा, राइट साइड में फ्यूल वगैरह दिखाएगा। बीच में आपको डिजिटल क्लस्टर छोटा सा देखने को मिलता है, बाकी सारी इन्फॉर्मेशन वहीं मिलती है। स्टीयरिंग कॉलम आपको फ्लैट बॉटम देखने को मिलेगा। सिल्वर एसेंट का यूज़ किया गया है, लेदर रैपिंग वगैरह आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलती है। बीच में hyundai का लोगो, एयरबैग की बैजिंग, टोटल यहाँ पे आपको छः एयरबैग ऑफर किए जाते हैं। ये रहे आपके सारे इंफोटेनमेंट स्क्रीन के कंट्रोल, और इधर आपको देखेंगे तो क्रूज कंट्रोल ऑफर किया जाता है। ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स ऑफर किए जाते हैं। दूसरी तरफ देखेंगे तो आपको वाइपर्स ऑटोमेटिक देखने को नहीं मिलते हैं दोस्तों। स्टीयरिंग कॉलम आपका केवल टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ ऑफर किया जाता है। बात कर लीजिए इंफोटेनमेंट स्क्रीन की, तो आप यहाँ देख सकते हैं आपको 8 इंचेस की इंफोटेनमेंट स्क्रीन देखने को मिलेगी। टच में है, काफ़ी बढ़िया है। एंड्रॉइड ऑटो और एप्पल कार पे सपोर्ट करती है, लेकिन वायर्ड है, वायरलेस नहीं है। और यहाँ पे आपको टच रिस्पॉन्स की बात कर लेते हैं तो काफ़ी बढ़िया टच रिस्पॉन्स है, इतना ज़्यादा बेकार भी नहीं है, इतना ज़्यादा बढ़िया भी नहीं है। बाकी देखो आपको ना यहाँ पे फिजिकल बटन्स भी देखने को मिल जाएंगे, टच से भी काम कर सकते हैं, फिजिकल बटन में आपको क्रोम एसेंट देखने को मिलता है दोस्तों। वही नीचे आपको ऑटोमेटिक एसी देखने को मिलेगा, हैजार्ड लाइट की पोजीशन, और वहीं नीचे आपको छोटा सा डिस्प्ले मिलेगा जिसमें आपको एसी से रिलेटेड सारे कंट्रोल्स, आपका सर्कुलेशन मोड वगैरह सब दिखाएगा। बारह वोल्ट का एक सॉकेट है, एक टाइप सी पोर्ट है, एक यूएसबी पोर्ट है आपको देखने को मिलता है। थोड़ा सा स्पेस, वायरलेस चार्जिंग तो नहीं है। सिक्स स्पीड आपको मैनुअल गियर बॉक्स ऑफर किया जाता है। उसी के साथ साथ ये रेड स्टिचिंग ना नाइट एडिशन को काफ़ी कॉम्प्लीमेंट करती है। एक बार इसके रिवर्स कैमरे की क्वालिटी चेक कर ली जाए तो देख सकते हैं कुछ इस तरह से आपको रिवर्स कैमरा देखने को मिलता है। गाइडलाइंस आपकी अडेप्टिव है, मतलब स्टीयरिंग के साथ मूव करती है, साथ ही साथ रेंज मार्कर्स भी आपको देखने को मिलते हैं। क्वालिटी की बात करूं तो क्वालिटी से मैं फुल्ली सेटिस्फाइड हूं, काफ़ी बढ़िया आपको क्वालिटी देखने को मिलती है इसके रिवर्स कैमरे की। मैनुअल आपको हैंड ब्रेक्स देखने को मिलते हैं, साथ ही साथ दो कप होल्डर्स। आर्मरेस्ट आपका सॉफ्ट में है लेकिन स्लाइडिंग नहीं है। और ये देख लीजिए कुछ इतना स्पेस आपको यहाँ पे ऑफर किया जाता है दोस्तों। ग्लव बॉक्स देख लीजिए, कुछ इस तरह से आपको छोटा सा ही ग्लव बॉक्स ऑफर किया जाता है, लेकिन कूल्ड है, ये अच्छी बात है।
लेकिन एकदम धड़ाम से खुलता है, सॉफ्ट ओपन नहीं है। बाकी Dashboard कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलता है। ड्राइवर साइड में कोई भी वैनिटी मिरर आपको देखने को नहीं मिलेगा। को पैसेंजर साइड में आपको वैनिटी मिरर तो देखने को मिलेगा, लेकिन लाइट का ऑप्शन नहीं दिया गया है। आपके मैनुअल I R V Ms आपको ऑफर किए जाते हैं। इस प्राइस रेंज में आपको ऑटो डिमिंग I R V Ms देने चाहिए थे। ये रहा आपके सन ग्लासेस होल्डर। केबल लाइट आपको देखो एलईडी में देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलेगी, लेकिन मैं अभी खोल के दिखा नहीं सकता हूँ क्योंकि ऊपर देखो रैप चढ़ा हुआ है। ये रहे आपके ग्रैब हैंडल्स और ये हो गया आपका कंप्लीट Dashboard. ब्लैक और रेड कलर में काफ़ी बेहतरीन लग रहा है। चलते हैं सेकंड रो में। इधर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश में डोर हैंडल्स देखने को मिल जाएंगे और देख लीजिए कंप्लीट ब्लैक आउट डोर यहाँ पे भी आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पे भी ना सब आपको हार्ड ऑफर किया जाता है। कर्टेन्स वगैरह आपको यहाँ देखने को मिल जाएंगे, एकदम सेल्टोस वाला हिसाब देखने को मिलता है। इंटीरियर्स देखेंगे तो कुछ इस तरह से ब्लैक और रेड पाइपिंग में इंटीरियर देखने को मिलेगा। रेड लाइन दे रखी है, जो रेड पाइपिंग दे रखी है काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लीमेंट करती है। बाकी देख लीजिए फैब्रिक आपको कुछ इस तरह का, ब्लैक फैब्रिक नहीं है, ब्लैक और दूसरे शेड में आपको फैब्रिक ऑफर किया जाता है। सीटिंग कंफर्ट की बात करी जाए तो देखो नी रूम आपको सफिशिएंट देखने को मिल जाता है। थाई सपोर्ट भी आपका सफिशिएंट ऑफर किया जाता है। लेग रूम में भी कोई दिक्कत नहीं होने वाली है। मेरी हाइट फाइव फीट सिक्स इंच है, आप देख सकते हैं मेरे लिए काफ़ी हेडरूम बन जाता है। यहाँ सामने आपको मैगजीन होल्डर देखने को मिलता है। वहीं पे को पैसेंजर साइड में जाएंगे तो इधर भी आपको मैगजीन होल्डर देखने को मिल जाएगा दोस्तों। नीचे एसी के वेंट्स, सिल्वर एसेंट का यूज़ काफ़ी अच्छे से किया गया है। एक आपको यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाएगा और यहाँ पे थोड़ा सा हम्प आपको देखने को मिलेगा दोस्तों। बाकी रियर सीट से देखेंगे तो देखो इस तरह से आपको कंप्लीट Dashboard देखने को मिलेगा। सेंट्रल कंसोल में थोड़ा सा काम किया जा सकता था। सीट्स की बात करी जाए तो आपको देखो सिक्सटी फोर्टी स्प्लिट में सीट्स ऑफर करी जाती हैं, लेकिन दो ही एडजस्टेबल हेडरेस्ट हैं। बाकी नीचे देखिए आपको ना यहाँ पे आर्मरेस्ट तो मिलेगा, कप होल्डर भी मिलेगा, लेकिन थोड़ा सा ना मैं समझ लो सॉफ्ट साइड में लटक जा रहा है नीचे की तरफ। बाकी तीनों पैसेंजर्स के लिए आप देखिए यहाँ पे सीट बेल्ट देखने को मिलेगी, साथ ही साथ आइसोफिक्स चाइल्ड माउंट देखने को मिल जाता है। और इधर आपको ग्रैब हैंडल्स, पैनोरामिक सनरूफ की वजह से आपको एलईडी लाइट्स यहाँ पे देखने को मिलती हैं। और वहीं दूसरी तरफ भी देखेंगे तो दूसरे पैसेंजर्स के लिए भी आपको केबिन लाइट यहाँ पे ऑफर करी जाती है दोस्तों। एकदम नई वाली सेल्टोस में ऐसा ही दिया गया है। बाकी पीछे ये देखते हैं, ये आपकी पार्सल ट्रे कुछ इस तरह से आपको पार्सल ट्रे ऑफर करी जाती है। अच्छा खासा सामान पार्सल ट्रे में आप रख सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों ये तो हो गई Hyundai Creta S Knight Edition। Price पड़ता है 18.16 लाख ऑन रोड। आपको कैसी लगी कमेंट्स में जरूर बताएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए ऐसी और वीडियोस देखने के लिए। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।